हेलो एवरीवन, मैं Vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम दिसंबर 2023 के फाइनल डेट शीट को डिस्कस करने वाले हैं। डेट शीट के अंदर में क्या इंस्ट्रक्शन, किस तरह के गाइडलाइंस है, किस तरह से आपको Exam को अटेम्प्ट करना है, किन बातों का ध्यान रखना है, इसके बारे में हम बात करेंगे। फाइनल डेट शीट आपका आ चुका है, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, डिटेल में समझते हैं। अगर आपको डेट शीट चाहिए तो डायरेक्टली आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, वहाँ से आप डायरेक्टली अपना डेट शीट डाउनलोड कर सकते हैं। अदरवाइज आपको डायरेक्टली गूगल पे जाना है, वहाँ पे IGNOU लिखना है, IGNOU का ये पेज खुलकर आ जाएगा। जब आप इस पेज को नीचे ड्रैग करोगे तो यहाँ पे अलर्ट कॉर्नर के अंदर में दिसंबर 2023 के लिए जो डेट, डेट शीट आई है उसका लिंक यहाँ पे दिख जाएगा। जब आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो एक नया पेज खुलकर आ जाएगा। यहाँ पे जितने भी डेट शीट आपके रिलीज हुए हैं, टेंटेटिव डेट शीट रिलीज हुआ या ऑनलाइन प्रोग्राम का रिलीज हुआ या फिर ओडीएल जो ऑनलाइन डिस्टेंस लर्निंग है उनका डेट शीट रिलीज हुआ, सभी का डेट शीट आपको एक जगह पे मिल जाएगा। यहाँ पे जो आपका सेकंड लिंक है जो आपका ऑनलाइन डिस्टेंस लर्निंग के लिए है, फर्स्ट वाला जो लिंक है आपका ऑनलाइन प्रोग्राम के लिए है। जैसे कि आप सभी स्टूडेंट को पता होगा कि IGNOU के अंदर में दो मोड के अंदर में स्टडी किया जाता है। एक ऑनलाइन मोड हो गया जहाँ पे सभी स्टूडेंट जो भी लिमिटेड कोर्स के अंदर में ऑनलाइन स्टडी करते हैं। वहीं पे दूसरा ऑप्शन आता है ऑनलाइन डिस्टेंस लर्निंग का, जहाँ पे डिस्टेंस लर्निंग से पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हैं उनका डेट शीट अलग रिलीज़ किया जाता है और ऑनलाइन लर्निंग वाले स्टूडेंट्स का डेट शीट अलग रिलीज़ किया जाता है। तो जो पहला लिंक है आपका ऑनलाइन प्रोग्राम के लिए हैगा, दूसरा जो लिंक है यहाँ पे डिस्टेंस लर्निंग वाले स्टूडेंट्स के लिए। तो दूसरे लिंक पे जब क्लिक करोगे तो आपका डेट शीट खुलकर आ जाएगा। कुछ इस प्रकार का आपका डेट शीट देखने के लिए मिलता है। ये जो डेट शीट है ऑफिशियली 2 नवंबर को सभी जगह पे सर्कुलेट किया गया, पर जो ऑफिशियली डेट शीट रिलीज किया गया था, जो बनाया गया था, वो 30 अक्टूबर को बन चुका था। और आज से एक महीने बाद आप ये कह सकते हो कि एक महीने बाद आपका Exam होने वाला है। फर्स्ट दिसंबर से आपका Exam स्टार्ट हो जाएगा। और जो डेट शीट के अंदर में ना टेंटेटिव डेट शीट से अगर आप कंपेयर करोगे तो काफ़ी कुछ चेंज किया गया है। टेंटेटिव डेट शीट के अंदर में भी जो Exam स्टार्ट होने की जो डेट थी फर्स्ट दिसंबर ही थी, पर जो एंड होने की जो डेट थी वो 2024 6 जनवरी था, पर यहाँ पे उसको बढ़ाकर 9 जनवरी कर दिया गया। तो कुछ डेट आगे एक्सटेंड हुई है। अब देखते हैं कि क्या-क्या इंस्ट्रक्शन है, किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है और किस तरीके से आपका Exam होने वाला है, इसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो डायरेक्टली हम इंस्ट्रक्शन के बारे में बात करते हैं, ज़्यादा कुछ खास रहता नहीं है, पर इंस्ट्रक्शन के बारे में अगर मैं बात करूँ तो जो आपका Exam होगा वो दो सेशन में होगा, मॉर्निंग सेशन और इवनिंग सेक्शन के अंदर में। मॉर्निंग सेशन का जो टाइम रहेगा वो 10 बजे से लेकर 1 बजे तक का रहेगा। वहीं पे इवनिंग सेशन का जो टाइम रहेगा वो 2 बजे से लेकर 5 बजे तक का रहेगा। अब यहाँ पे कई बार क्या होता है कि आपका 4 सब्जेक्ट का Exam होना है, तो हर बार ज़रूरी नहीं है कि आपका चारों सब्जेक्ट एक ही सेशन में Exam हो। कंपलसरी कई बार मतलब चीज़ें चेंज हो जाती हैं ऑन द टाइम, या मतलब एकदम लास्ट टाइम पे चेंज कर दिया जाता है, या हॉल टिकट में अपडेट किया जाता है इस चीज़ को कि आपका 3 सब्जेक्ट का Exam इवनिंग सेशन में होने वाला है, एक सेशन का Exam आपका, एक जो सब्जेक्ट का Exam है आपका मॉर्निंग सेशन में होगा। ये क्यों होता है? तो कई बार जो सीटिंग अरेंजमेंट होता है ना कि किस तरह से सीटिंग अरेंजमेंट है आपका, जो Exam देने वाले वो स्टूडेंट, उस सब्जेक्ट के स्टूडेंट कितने हैं उस सेशन के अंदर में, इसके ऊपर में भी डिपेंड करता है, जिसके कारण से सेशन चेंज किया जाता है। तो एक स्टूडेंट का मॉर्निंग इवनिंग दोनों मिल सकता है, या फिर मॉर्निंग है तो मॉर्निंग ही रहेगा या इवनिंग है तो इवनिंग ही रहेगा, दोनों चांसेस रहते हैं। दूसरा चीज़ क्या रहता है, हॉल टिकट का। जो हॉल टिकट है डायरेक्टली आपको W W dot ignou dot A C dot in की जो साइट है उस पर मिल जाएगा और आपके एग्जाम से सात दिन पहले आपका हॉल टिकट रिलीज़ किया जाएगा। अगर कोई स्टूडेंट एक तारीख का एग्जाम देने वाला है तो एक तारीख से सात दिन पहले, मतलब मान लो तेईस नवंबर तक उसका हॉल टिकट आ जाएगा। अगर वहीं पर कोई स्टूडेंट मान लो दस दिसंबर को एग्जाम देने वाला है तो वहाँ पर सात दिन पहले मतलब तीन दिसंबर तक उसका हॉल टिकट आ जाएगा। ये कभी भी मत कंपेयर कीजिएगा कि मेरे दोस्त का हॉल टिकट आ गया मेरा नहीं आया, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। ऑलमोस्ट आपको सात दिन का वेटिंग पीरियड रहता है, सात दिन के अंदर में आपका एग्जाम से पहले आपका हॉल टिकट आ जाएगा। और हॉल टिकट के अंदर में ही मेंशन रहता है कि आपका एग्जाम कहाँ होने वाला है, सेंटर क्या पड़ने वाला है, किस डेट पे क्या एग्जाम रहेगा और किस सेशन के अंदर में कौन से सब्जेक्ट का एग्जाम रहने वाला है। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जो एग्जामिनेशन सेंटर होता है ना, वो पॉसिबिलिटी रहती है कि लास्ट मिनट पे चेंज हो जाए, ठीक है। इसका रीज़न क्या रहता है कि कई बार जैसे आप, जब मैंने स्टार्टिंग से आपको बोलता आ रहा हूँ कि जो भी स्टूडेंट अभी तक एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भरा है तो भर लो, ठीक है, कभी भी लास्ट डेट का वेट मत करो। इसका रीज़न ये रहता है कि आपने एग्जामिनेशन फॉर्म भर लिया और आपने चुन लिया कि मैं अशोक विहार में एग्जाम दूंगा फॉर एग्जाम्पल, पर अशोक विहार की जो कैपेसिटी है स्टूडेंट को बैठाने की वो 200 बच्चों की बैठाने की कैपेसिटी है, वो 200 बच्चों का एग्जाम एक बार में ले सकते हैं। और लास्ट डेट था 30 नवंबर का मान लो एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का, और आपने 30 नवंबर को ही जाकर फॉर्म भरा, जबकि जो कैपेसिटी थी फुल होने की वो 10 नवंबर को ही फुल हो गई। तो 20 नवंबर तक, मतलब 10 नवंबर से लेकर जो 20 दिन का जो पूरा डे गैप था उसके अंदर में जितने भी स्टूडेंट ने अशोक विहार सेंटर को चुना है उनका जो सेंटर है अपने आप ही चेंज कर दिया जाएगा, ठीक है। लास्ट टाइम पे ही अपडेट किया जाता है। तो जब भी आप एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं ना, तो घर से एक बार जरूर चेक के जाएं, चेक करके जाएं, अपना एग्जामिनेशन हॉल टिकट जो है उसको जरूर निकालने, एक बार दोबारा चेक कर लें, ये रिक्वेस्ट रहेगा। पिछली बार जब एग्जाम हो रहा था तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे मैंने देखे जो एग्जामिनेशन सेंटर पे पहुंचे हुए थे और अचानक से वहाँ पे पहुंचने के बाद लास्ट टाइम पे उनको पता चलता है कि यहाँ पर उनका सेंटर नहीं है, कहीं और है। फिर वहाँ से गाड़ी पकड़कर जो भी साधन था उससे वो इधर उधर गए, तो उनका टाइम भी वेस्ट होता है उस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ें ना करें। जो भी स्टूडेंट है अगर अभी तक एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भरा है या जो भी जिस तरह का भी है, और घर से निकलने से पहले एक बार ज़रूर अपना हॉल टिकट चेक करें कि क्या है, किस तरह का है। हॉल टिकट डाउनलोड कर लें, ठीक है। डाउनलोड करके अपनी सॉफ्ट कॉपी या हार्ड कॉपी या जो भी अपने पास रखें। हार्ड कॉपी ज़रूर अपने साथ कैरी करें, एक आईडी प्रूफ जरूर कैरी करें, IGNOU का जो आपका आई कार्ड है उसको जरूर कैरी करें एग्जाम के लिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट यही रहेगा कि घर से निकलने से पहले अपना हॉल टिकट जरूर चेक कर लें कि क्या आपका सेंटर रहने वाला है, किस सेंटर पर आपको एग्जाम देना है। क्योंकि लास्ट ईयर बहुत सारे बच्चों के एग्जाम छूटे थे, एग्जाम में दिक्कत हुआ था उनको, क्योंकि लास्ट टाइम पे अपडेट होता है और हर बार का ये प्रॉब्लम रहता है। ना स्टूडेंट इस चीज़ को समझ पाता है कई बार और ना IGNOU इस चीज़ को समझ पाता है। नॉर्मली चीज़ें ये रहती हैं कि लास्ट डेट जैसे सात दिन पहले आपका हॉल टिकट बन गया, पर कुछ मिस्टेक के कारण से आपको जो एग्जामिनेशन सेंटर या एग्जामिनेशन इंचार्ज उनको पता चलता है कि इस हॉल टिकट में जो एड्रेस डाला गया कि इस सेंटर पे पड़ने वाला है आपका एग्जाम।
उस सेंटर का पहले से ही कैपेसिटी फुल हो चुकी है तो आपको दूसरी जगह भेज दिया जाता है, ठीक है। तो इसके कारण से भी ये प्रॉब्लम रहती है, तो यहाँ पे आपको अपना इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। दूसरा जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि सर मैं इंग्लिश मीडियम का स्टूडेंट हूँ, मुझे इंग्लिश मीडियम में समझ में नहीं आ रहा, मैं क्या करूँ, हिंदी मीडियम में लिख दूँ। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हर बार क्वेश्चन रेज किया जाता है कि क्या करना है, किस तरह से करना है, कि क्या चीज़ें हैं, और लैंग्वेज को लेकर कि मैं किस लैंग्वेज में एग्जाम लिखूँ। तो यहाँ पे नॉर्मली कहा जाता है कि भैया देखो, अगर आपका लैंग्वेज वाला सब्जेक्ट है ना कि आप हिंदी लैंग्वेज कर रहे हो, इंग्लिश लैंग्वेज कर रहे हो, ठीक है, तो वहाँ पे अगर लैंग्वेज का एग्जाम दे रहे हो ना, तो उसमें ऐसा नहीं है कि इंग्लिश का एग्जाम आप हिंदी में लिख दोगे, हिंदी का एग्जाम इंग्लिश में लिख दोगे, उसमें कोई चीज़ें नहीं होता। या फिर आप कोई दूसरा रीजनल लैंग्वेज में लिख दोगे, ये भी नहीं है कि बंगाली में लिख दिया, पंजाबी में लिख दिया, ये भी नहीं चलता। आप ये कर सकते हो कि अगर आपका कोई सब्जेक्ट है इंग्लिश मीडियम में, ठीक है, आप चाहते हो तो उसको हिंदी मीडियम में लिख सकते हो, या हिंदी मीडियम का सब्जेक्ट हो तो इंग्लिश मीडियम में लिख सकते हो, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो। आपने भले ही एडमिशन लेते समय लिखवाया हो कि मैं इंग्लिश मीडियम का स्टूडेंट हूँ, बट हिंदी में एग्जाम दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं रहता है। पर आपको जो आपका आंसर शीट होगा ना, उसके ऊपर में आपको लिखना पड़ेगा, मीडियम जब पूछा जाता है ना मीडियम कौन सा है, तो आपको वहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा जिस मीडियम के अंदर में आप आंसर देने वाले हो। अगर आप इंग्लिश मीडियम में आंसर देने वाले हो तो आप वहाँ पे इंग्लिश लिख सकते हो, अगर आप हिंदी मीडियम में आंसर देने वाले हो तो आप वहाँ पे हिंदी लिख सकते हो, आपको नंबर मिल जाएगा। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यही रहता है। और हर बार स्टूडेंट्स इस चीज़ को फेस करते हैं, इस प्रॉब्लम को फेस करते हैं, उनको समझ में नहीं आता क्या होने वाला है। और कई बार तो मैंने ये देखा, जैसे मैं MA history पढ़ाता हूँ तो बहुत सारे स्टूडेंट्स प्रॉब्लम फेस करते हैं कि MA history की इंग्लिश में वीडियोज़ नहीं है, हिंदी में वीडियोज़ नहीं है, इस तरह की जो भी चीज़ें हैं अलग अलग चैनल पे फेस करते हैं। और हर बार का क्वेश्चन ये रहता है कि सर मैं क्या हिंदी में लिख सकता हूँ एग्जाम, मैं इंग्लिश मीडियम का स्टूडेंट हूँ, क्या मैं इंग्लिश में लिख सकता हूँ एग्जाम? तो इस तरह की प्रॉब्लम होती है। तो इसका सिंपल सा आंसर आप लिख सकते हो, पर जो भी लिखोगे आपको मेंशन करना पड़ेगा आंसर शीट के ऊपर में। लैंग्वेज वाले कोर्स के लिए एप्लीकेबल नहीं होता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है, समझ में आता है। अगर मैं नीचे और बात करूँ आपका, तो कुछ जैसे सब्जेक्ट होते हैं जो क्लास कर रहे होते हैं, एक ही टाइम पे दो सब्जेक्ट आ रहे होते हैं, तो उसके रिगार्डिंग में आप इन्फॉर्मेशन दी गई है कि क्या क्या चीज़ें रहती हैं। मेन जो चीज़ें थी वो मैंने आपको ऊपर बता दिया कि क्या किस तरीके से चलने वाला है। और आपका प्रोग्राम कोड क्या है ये आप इस बॉक्स के अंदर में ढूंढ सकते हो कि जो भी आपका प्रोग्राम कोड है जिसका दिसंबर 2023 में एग्जाम होने वाला है या नहीं है, ये आपको यहाँ से पता चल जाएगा। अगर आपका प्रोग्राम कोड इस बॉक्स के अंदर में दिख रहा है तो मतलब आपका एग्जाम होने वाला है, अगर नहीं दिख रहा है तो मतलब आपका एग्जाम नहीं होने वाला है दिसंबर 2023 के अंदर में। आप अपने रीजनल सेंटर या स्टडी सेंटर में जाकर वहाँ पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो ये नॉर्मल सी बात रहती है। तो आपने मैंने टेंटेटिव डेट शीट कई बार बनाई वीडियो उसके ऊपर में, तो वहाँ से आपको पता चली गया होगा कि क्या इस तरह का क्या चीज़ होता है। अगर मैं नीचे डेट शीट के बारे में बात करूँ तो डेट शीट नॉर्मली दो सेशन के अंदर में होने वाला है, जो मैंने पहले ही बता चुका था आपको कि फर्स्ट दिसंबर से स्टार्ट होगा मॉर्निंग सेशन 10 बजे से लेकर 1 बजे तक का, इवनिंग सेशन 2 बजे से लेकर 5 बजे तक का, दो सेशन के अंदर में आपका एग्जाम होगा। अब दो सेशन में एग्जाम होने वाला है तो नॉर्मली फर्स्ट दिसंबर से एग्जाम स्टार्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे M S zero one, B H C zero five इस तरह करके सब्जेक्ट आपको दिख रहे हैं, ये आपका एग्जाम होने वाला है। अब यहाँ पे कंफ्यूजन ये रहता है कि सर मेरा सब्जेक्ट कौन सा है, मैं कैसे फाइंड आउट करूँ। तो बहुत ईजी तरीका है, फ़ोन के अंदर में अगर आप इस पीडीएफ को ऑन कर रखे हो तो डायरेक्टली वहाँ पे सर्च का ऑप्शन आता है, वहाँ पे सर्च कर लो अपने सब्जेक्ट नंबर को जो आपका कोड नंबर है, ठीक है। जैसे आपका कोड नंबर MA history का M H I zero one होता है, M H I zero two होता है, उसको सर्च कर सकते हो।
अगर आप सिस्टम में यूज़ कर रहे हो तो वहाँ पे कंट्रोल एफ करके फाइंड कर सकते हो, जो भी आपका सब्जेक्ट नंबर है वो यहाँ पे आ जाएगा। जैसे एम ई जी जीरो वन जिसका Exam फर्स्ट दिसंबर को होने वाला है, तो इस तरीके से यहाँ पे आप अपनी चीज़ों को देख सकते हो। और आपका जो Exam का लास्ट डेट रहेगा वो यहाँ पे 9 जनवरी तक का रहने वाला है। 9 जनवरी तक आपका Exam चलने वाला है, 9 जनवरी तक आप अपना Exam दे सकते हो। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है कि जो भी स्टूडेंट अभी तक अपना असाइनमेंट सबमिट नहीं किए हैं वो असाइनमेंट जरूर सबमिट कर लें। ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी एक वीडियो बनाकर लास्ट डेट एक्सटेंड होने के बारे में बताया था। असाइनमेंट सबमिट करना जरूरी क्यों है? क्योंकि जैसे ही आपका Exam, आपने मान लो 1 दिसंबर को Exam देकर आए और दूसरा Exam आपका 10 दिसंबर को है, तो पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई रहती है कि आपका जो 10 दिसंबर को Exam होगा ना, उस समय तक आपका 1 दिसंबर वाला जो पहला Exam था उसका डेट शीट आ जाए, ठीक है, मतलब रिजल्ट आ जाए, ठीक है, रिजल्ट जल्दी जल्दी आ जाता है। तो उसके लिए बेटर ये रहता है कि जितना जल्दी आप असाइनमेंट सबमिट कर दोगे उतना जल्दी आपका असाइनमेंट का नंबर भी अपडेट हो जाएगा। और आगे अगर आप कुछ स्टडी करना चाहते हो, कुछ किसी चीज़ के लिए जाना चाहते हो, तो उसके लिए आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहने वाला है, बहुत ईजिली आप उसको आगे प्रोसीड कर सकते हो। यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा। अगर आपको कुछ और भी क्वेश्चन आपके माइंड में कोई डाउट हो, कंफ्यूजन हो, तो आप क्वेश्चन को रेज कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर में हमारा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक है, वहाँ से आप जाके ले सकते हो। अगर आपको नोट्स चाहिए MA history के, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर में गूगल ब्लॉगर का लिंक है, वहाँ से ले सकते हो। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस तरह की और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस को जानने के लिए, देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। MA history को स्टडी करने के लिए The E Nub को सब्सक्राइब जरूर करें। यहाँ पर मैं वीडियो एंड करूँगा। Thank you so much watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.